डियर स्टूडेंट्स, इस मॉड्यूल में हम लोग फॉर्म्स को स्टडी करेंगे। फॉर्म्स हमारे पास यूज़ होते हैं यूज़र से इनपुट लेने के लिए। तो यूज़र हमारे पास फॉर्म में कोई इंफॉर्मेशन ऐड करता है, फिल करता है और फिर उसको वो सबमिट करता है, तो वो इन्फॉर्मेशन हमारी वेबसाइट के पास आ जाती है। तो let's have a look at form. यहाँ पे आप एक फॉर्म देख रहे हैं, उसके अंदर आपके पास टाइटल है और कंट्री है, राइट, और फिर आपके पास एक सबमिट का बटन है और फिर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। तो लेट्स सी कि ये फॉर्म हमारे पास कैसे क्रिएट होगा। फॉर्म के लिए हम लोग फॉर्म का टैग यूज़ करेंगे। उसके अंदर अगर हमारे पास कोई फील्ड्स को हम लोगों ने ग्रुप करना, लॉजिकल ग्रुपिंग है और एक फॉर्म में एक से ज़्यादा लॉजिकल ग्रुपिंग हो सकती हैं, तो उसके लिए हम लोग फील्ड सेट यूज़ करेंगे। फील्ड सेट जो है इसके दो पर्पसेस हैं। एक हमारे पास ऐसे एक्सेसिबिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है और फिर दूसरा ये कि विजुअली हमारे पास थोड़ा सा बेहतर यूज़र को पता चल जाता है कि अच्छा ये जो फील्ड्स हैं ये हमारे पास किसी ग्रुप हैं और किसी एक चीज़ से रिलेटेड हैं। लेजेंड्स फील्ड सेट के अंदर जब हम लोग लेजेंड यूज़ करते हैं तो हमारे पास काइंड ऑफ वो लेजेंड इस जगह पे आ जाता है और फील्ड सेट के अराउंड हमारे पास इस तरह का एक बॉर्डर सा क्रिएट हो जाता है। इसके अंदर हम लोग पैराग्राफ, डिव और मुख्तलिफ एच टी एम एल के टैग्स यूज़ कर सकते हैं। फॉर्म से रिलेटेड टैग जो है वो हम लोग ये बता रहे हैं कि हमारे पास ये एक लेबल है और फिर उसके बाद हम लोग एक टेक्स्ट फील्ड यूज़ कर रहे हैं। उसके लिए हम लोग input type is equal to text और उसका हम लोग नेम बता देते हैं कि यहाँ पे टाइटल है। ये जो हमारे पास यहाँ पे टाइटल नज़र आ रहा है, this is because of the label, not because of this name. फिर हमारे पास कंट्री है। कंट्री में हमारे पास लेट से एक ड्रॉप डाउन लिस्ट है। ड्रॉप डाउन लिस्ट के लिए हम लोग सेलेक्ट यूज़ करते हैं और फिर उसके अंदर जितनी हमारे पास वैल्यूज़ होती हैं उसके अंदर हम लोग वो वैल्यूज़ जो है हम लोग ऑप्शन के अंदर दे देते हैं, ठीक है। और फिर अगर हमारे पास सबमिट का बटन हम लोग क्रिएट करना चाहते हैं तो input type is equal to submit लिखने से हमारे पास एक सबमिट का बटन जो है वो क्रिएट हो जाएगा। फॉर्म्स हमारे पास काम किस तरह करते हैं? सबसे पहले ये होगा कि जब एक वेबसाइट ओपन होगी तो यूज़र जो है वो रिक्वेस्ट करेगा उस वेबसाइट को, वेब सर्वर के पास वो रिक्वेस्ट जाएगी और वेब सर्वर क्या करेगा कि उस की उस रिक्वेस्ट की बेस पे एक फॉर्म जो है वो यूज़र को सेंड कर देगा। So the user will see this form. अब यूज़र के पास जब ये फॉर्म आ गया, वो यूज़र उसको फिल करेगा और फिर उसके बाद सबमिट का बटन प्रेस करेगा। जब ये सबमिट का बटन प्रेस होगा तो यूज़र के पास एक एम्प्टी फॉर्म आया था, अब उसने उसको फिल किया, जब सबमिट किया तो वो जो फॉर्म के अंदर डाटा फिल हुआ हुआ है वो फिर वापस सर्वर के पास चला जाएगा। और सर्वर फिर क्या करेगा, मोस्टली फॉर्म्स को जो है वो हमारे पास डायनामिक वेबसाइट्स हैंडल कर रही होती हैं, तो वहाँ पे हमारे पास कोई पीएचपी का स्क्रिप्ट होगा या सर्वर साइड पे हमारे पास कोई ऐसा प्रोसेस होगा जिसके अंदर इस फॉर्म को जो है वो हैंडल किया जाएगा।
इफ़ यू रिकॉल, हम लोगों ने क्वेरी स्ट्रिंग्स को यूआरएल्स के अंदर स्टडी किया था, तो क्वेरी स्ट्रिंग्स हमारे पास फॉर्म के अंदर भी यूज़ होते हैं। फॉर्म के अंदर जब हम लोग सबमिट का बटन प्रेस करते हैं और फॉर्म का अगर हम लोगों ने सबमिशन का मेथड जो है वो हम लोगों ने गेट रखा हुआ है, तो हमारे पास फॉर्म के अंदर जितनी भी हम लोगों ने डाटा फिल किया है वो यूआरएल के अंदर एक क्वेरी स्ट्रिंग की फॉर्म में चला जाएगा। ठीक है, क्वेरी स्ट्रिंग के अंदर क्या होगा कि जो हम लोगों ने एलिमेंट का नेम रखा था वो हमारे पास वेरिएबल बन जाएगा और उसके अंदर जो वैल्यू फिल हुई हुई थी वो हमारे पास उसकी वैल्यू बन जाएगी। और इसी तरह जैसे हमारे पास यहाँ पे टाइटल है सेंट्रल पार्क, तो हमारे पास title is equal to Central Park हो गया, spaces are replaced by plus symbols. और फिर अगर मल्टीपल हमारे पास वेरिएबल्स हैं, जैसे यहाँ पे कंट्री है तो वो एम्परसेंट से सेपरेटेड होगा और उसके अंदर हम लोगों ने कंट्री के लिए लिस्ट डाउन जो थी हमारे पास उसके अंदर हम लोगों ने उसका नेम वेयर रखा हुआ था, वेयर के अंदर वैल्यू यूज़र ने यूनाइटेड स्टेट्स सेलेक्ट की है तो हमारे पास वेयर में यूनाइटेड स्टेट्स आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह हमारे पास क्वेरी स्ट्रिंग की फॉर्म में भी फॉर्म का डाटा सबमिट हो सकता है। फॉर्म के अंदर हमारे पास दो मेथड्स होते हैं फॉर्म को सबमिट करने के। एक हमारे पास गेट का मेथड होता है, एक पोस्ट का मेथड होता है। गेट के मेथड के अंदर क्या होगा कि जब आप सबमिट के बटन को क्लिक करेंगे तो आपके पास ये इंफॉर्मेशन सर्वर साइड पे जाएगी एक गेट रिक्वेस्ट की फॉर्म में, और वहाँ पे आपके पास जो फॉर्म का डाटा है वो आपके पास एक क्वेरी स्ट्रिंग की फॉर्म में जाएगा। ठीक है, और यूज़र को ये क्वेरी स्ट्रिंग जो है वो ब्राउज़र के अंदर नज़र आ रहा होगा। दैट मीन्स कि उसे नज़र आ रहा होगा यूआरएल के अंदर कि उसने फॉर्म के अंदर कौन सी वैल्यूज़ जो हैं वो फिल इन की थी। अगर हम लोग गेट की बजाय फॉर्म के टैग के अंदर मेथड पोस्ट यूज़ करते हैं तो फिर हमारे पास ये जो इंफॉर्मेशन है ये यूआरएल के अंदर नहीं जाएगी, ये हमारे पास एचटीटीपी हेडर के अंदर एम्बेड होगी और फिर वो एम्बेडेड इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे पास सर्वर साइड पे जाएगी। तो जब आप method is equal to post use करते हैं तो आपके पास ये इंफॉर्मेशन जो यूज़र ने फिल की हुई होती है ये उसको अपने यूआरएल के अंदर नहीं नज़र आ रही होती। तो कब आपने गेट यूज़ करना है, कब आपने पोस्ट यूज़ करना है। मोस्टली जब आप सर्च से रिलेटेड कोई फॉर्म है, सर्च का बॉक्स है या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आप यूज़र को डायरेक्टली दिखा सकते हैं, तो वो आप आ, उसके लिए आप गेट यूज़ कर लेंगे। और अगर आपके पास आ, कोई इंफॉर्मेशन है which you do not want to show in the URL, तो वो आप पोस्ट का मेथड यूज़ करेंगे। मोस्टली हम लोग जब यूज़र डाटा ले रहे होते हैं या कोई इन्फॉर्मेशन ले रहे होते हैं तो फॉर्म को हम लोग पोस्ट मेथड के साथ ही यूज़ करते हैं। uh, बहुत कम होता है कि हम लोग गेट मेथड यूज़ करें, मोस्टली हम लोग सर्च के लिए जो है वो गेट मेथड को यूज़ करेंगे।
ये कुछ फॉर्म के एलिमेंट्स हैं, इसमें से कुछ एलिमेंट्स जो हैं वो हम लोग नेक्स्ट मॉड्यूल्स के अंदर कवर करेंगे। जिस तरह हमारे पास बटन है, इनपुट की डिफरेंट टाइप्स है, लेबल्स है, लेबल है, data set, field set, legend, select, option, option group, text area, output, ये हमारे पास कुछ एलिमेंट्स हैं जो फॉर्म्स के अंदर यूज़ होते हैं और इनकी हम लोग कमिंग मॉड्यूल्स में एग्जांपल्स भी देखेंगे।